सरकार ने इंद्रा आवास योजना बनाई ताकि घरीब लोगों को पक्का आवास मिल सके परंतु उत्तर पर देश स्रावस्ति बलाख अरिहर पुरानी के नकईपूर पोस्ट मटखनवा के निवासे किरपा राम सहित 35 लोगों को इंद्रा आवास ना मिलने के करण काफी परेसानियों का सामना करना पड़ रहा है मुझे को बहुत बड़ी परियसानी है सर। जब बाड़ा आ जाती तो बच्चों को बहुत परियसानी पढ़ जाती है। प्रियास यह मैं वीडियो खिर गए गाव का परधान ते गए देम तक मुचे हुए थे लेकर हमारा लोन की कहीं सुनवाई नहीं आतक हुई पताए दादा आपको क्या परेसानिया हो रही है घर के परेसानिया वास के बहुत जरूरी है और हम बहुत परेसान हम कोई चीज हम नहीं कहीं पाई थे खेती है उन्हां को अधर लड़के बच्चे प्रहसं बाड़ के बहुत दिक्कत हो जा जा थे घर खूश नहीं बनाए इसके लिए कभी आपने कहीं परियास किया परियास किया जान लई चाहिए तो उन्हेरे डियम साहब से कहा डियम साहब पानी रहा जाल आओड गये एके बाद मिंदरानी से कहा आज तक कोई हमार सुनवाई नहीं इंदरानी कौन है उन्हों ने क्या कहा हूँ जाएगा हो जाएगा तक कुछ नहीं बहुत बच्चेन का जिवाई की घर बनवाई कि कहूं एक भी गाई बचे तो खेत जमीन ले ली तो बच् साधन नहीं है साहिब परियास तो साहिब बहुत की इन परधान ठीर गया है मैंने और विचार मिन से कहीब हो किने लेकिन कोई तवज्जे हमार का बात के नहीं है मैं और मेरा समधाय चाहता है कि इन 35 गरीब परिवार के लोगों को इंद्रा आवाज दिलाए जाए ताकि इनकी समस्याएं दूर हो सकें मैं इस वीडियो को देखने वाले सभी दर्सकों से हमारी अपील है कि आप लोग खंडबिका सदिकारी का मुबाइल नंबर 95-644-00-30 पर काल करके दबाव बनाए और हमारी मदद करें मैं रही साहमात उत्तर पर दे जिलासरा वस्ति इंडियानाट के लिए झाल